अब कौन-कौन से आसन हैं जिसकी मदद से खराटों को कम किया जा सकता है और ज्यादा खराटों से होने वाली जो अलग-अलग बीमारियां हैं जो अलग-अलग प्रॉब्लम्स हैं उनसे हम बच सकते हैं दो ऐसे योगा भ्यास हैं जिनें अगर आप रेगुलर्ली प्राक्टिस करेंगे तो आपको किसी भी तरह की बिमारी नहीं होगी सबसे बड़ी बात है कि ये योगा भ्यास आपके पूरी बॉड़ी में बलड और ऑक्सिजन के फ्लो और सप्लाई को अच्छा करेंगे और भी दूर होगी वो परिशानी जो है वो प्रॉब्लम जो है उसका भी solution ये दो आसन है हाला कि ये दो आसन शुरवात में थोड़े मुश्किल है लेकिन अगर आपको सही टेकनीक मालूम है और अपनी बॉड़ी का strength और balance आप बना सकते हैं तो ये आसन आपके लिए बहुत helpful ह पहला आसन है king of आसना यानि की शिर्शासन, headstand दूसरा आसन है queen of आसना यानि की सर्वांग आसन, shoulder stand तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हो कि headstand कैसे करें ये आसन वही लोग करें जो पहले से headstand कर रहे हैं अगर आप headstand नहीं कर पाते हैं तो आप ध्यान रखें कि आप जब इस आसन को perform करें तो आप वाल का support लें बिना support के आपके आसन ना करें परना आपको injuries हो सकती हैं चोटे लग सकती हैं तो eight step process है headstand करने के लिए उसकी पूरी technique है जो मैं आज आपको समझाने वाली हूं सबसे पहले तो आप मेरी तरह वाजरासन में बैठ जाए वाजरास प्र premium होंगे जैसे में बैंड और हो और आप अपने hand को shoulder distance पर अपने सामने रखेंगे जैसे उसके बाद आप कया आप algumas hands को measure करेंगे अपने elbows को measure करेंगे measure ऐसे करना आप right hand से इधर पकड़ेंगे left hand से ऐसे अपने elbows को पकड़ेंगे और ये shoulder तो आप अपने हाथ ऐसे खोलेंगे, जहां पर आपके elbows आ रहे हैं, यहीं पर आपके elbows placed रहेंगे, यानि कि इतना ही distance आपके हाथों का रहेगा जब आप shoulder stand करने, head stand करने जाएंगे, यह उसके बाद दूसरा step है, आप अपनी fingers को interlock कर लेंगे, ऐसे interlock करके आपने ground पे place करनी ह यहाँ पे आपके elbows आये थे और यह parallel आपके जो हाथ हैं ऐसे ground पे placed रहेंगे, interlocked, यह है step 2, अब step 3 में आप अपने top of the head यानि कि crown area को अपने interlocked finger के बीच में place करेंगे, जैसे मैं place कर रहे हूं, step 3, आप थोड़ा सा उपर उठेंगे उसके बाद place करेंगे, अब step 4 में आप अपने घुटनों को उपर उठाएंगे, यह हो गया step 4, अब आप forward move करेंगे, अगर आप comfortable हैं तो आप अपने दोनों पेरों को mold दीजे, अगर आप comfortable नहीं हैं तो धीरे धीरे एक पेर को fold कीजे फिर balance बनाईए, जब balance बन जाएगा तो दूसरे पेर को fold कीजे, उसके बाद यह है step 5, उसके बाद आप अपने टेल बोन को टक करेंगे, टेल बोन टक रहेगी, थोड़े दिर यहाँ पर balance बनाईए, उसके बाद आप अपने hip को open करेंगे, जो hip bend था, उसको ऐसे open करेंगे step 7, उसके बाद आप अपनी body align करेंगे, आपके hands, आपके feet, आप निक्चे आने का भी process बहुत easy है, जैसे आप उपर गए थे, वैसे ही आपने नीचे आने है, सबसे पहले आपने अपने घुटनों को bend करना है, उसके बाद आपके hip bend होंगे, ऐसे नीचे की तरफ, उसके बा आप अपने feet को floor पे लाएंगे, धीरे धीरे आराम से balance करते हुए, पेरों को थोड़ा सा पीछे लेकर जाएंगे, फिर आपके घुटने floor को touch करेंगे, उसके बाद आप सुक खासन में बैठेंगे और फिर करेंगे child pose, child pose से वापस आएंगे, head stand जब भी आप करेंगे, तो आपने ये make sure करना है कि आप child pose कर रहे हैं, child pose करना इसलिए भी बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जब हम head stand करते हैं, तो हम अपने पैर हवा में और सर float पे रखते हैं, यानि कि हम सर के बल हवा में खड़े होते हैं, नॉर्मली हम पैरों के बल ज जब हम जमीन पर खड़े होते हैं, तो जो हमारा blood circulation होता है, वो नीचे की तरफ होता है, यानि कि हमारे दिल से खून नीचे की तरफ आता है, लेकिन जब हम जमीन पर सर के बल खड़े होते हैं, तो उसमें हमारा blood circulation है, वो reverse हो जाता है, यानि कि जितना भी खून नीचे की त ही जो ब्रेन में oxygen की कमी और ब्रेन में blood की कमी से होती हैं तो उन बिमारियों के खतरों से भी हमें बचाता है और खासकर obstructive sleep apnea की परिशानी से dementia की परिशानी video से कई दाश पमजोर हो जाती है omega की कमी हो जाती है Normal B12 की कमी हो जाती है तो उन सारी कम्यों से हमारे body को, हमारे शरीर को बचाता है और good hormone के release के लिए भी headstand एक बहुत अच्छी practice है जो आप सभी को करनी चाहिए और headstand करने के बाद शशकासन इसलिए करना चाहिए child pose इसलिए करना चाहिए ताकि वो जो blood का flow हमारे सर पे गया है वो दीरे दीरे शरीर के बाकी हिस्सों में वापस लोटे आप headstand करने के बाद अगर एकदम से खड़े हो जाएंगे तो आप देखेंगे आपकी आँखें बहुत लाल हो गए है उसका सबसे बड़ा reason यह है कि आपका जो body का blood है और blood का flow है वो सब आपके शरीर में चला गया है इसलिए आपकी आँखें लाल हो गए है तो इसलिए headstand करने के बाद child pose करना शशकासन करना बहुत जरूरी है